हाई ईवी इंडस्ट्री जिसके इंडिया में ग्रोथ एस्टिमेट्स 30 से 35 परसेंट है अप टू 2030, लेकिन एक्चुअल में ये इंडस्ट्री कैसी ग्रो कर रही है? तो यहाँ अगर इलेक्ट्रिक बस सेगमेंट में देखें तो 62 परसेंट की ग्रोथ हुई है फाइनेंशियल ईयर 23 में। फोर व्हीलर सेगमेंट में 154 परसेंट की ग्रोथ हुई है। लो स्पीड थ्री व्हीलर्स में 114 परसेंट की ग्रोथ हुई है। हाई स्पीड थ्री व्हीलर्स में 167 परसेंट की ग्रोथ हुई है एंड इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स में 179 परसेंट की ग्रोथ हुई है। ओवरऑल इस इंडस्ट्री में 154 परसेंट की ग्रोथ हुई है as compare to last financial year and total जितने भी व्हीकल्स की सेल हुई है उसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का कंट्रीब्यूशन 5.59 परसेंट है, जो कि काफी बड़ा नंबर है। डाटा से पता चलता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का अडॉप्शन एस्टिमेट से भी ज़्यादा फास्ट पेस पर हो रहा है, क्योंकि एस्टिमेट्स तो सिर्फ 30 से 35 परसेंट सी ग्रोथ के हैं, एक्चुअल में ग्रोथ उसके फाइव टाइम से भी ज़्यादा हुई है। डायरेक्टली स्टॉक्स पर आने से पहले हम जनरल इन्वेस्टर्स के दो कॉमन आर्गुमेंट्स पर बात करेंगे। पहला तो ये कि ईवी इंडस्ट्री में बैटरी का बड़ा रोल होता है, इसलिए बैटरी वाले स्टॉक्स खरीद लो, जैसे कि अमारा राजा एंड एक्साइड, एंड अच्छे पैसे बन जाएंगे। दूसरा, काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स के मुंह से मैंने ये सुना है कि टाटा मोटर्स ईवी इंडस्ट्री में अच्छा कर रहा है या महिंद्रा अच्छा कर रहा है, तो इसलिए इन कंपनीज के स्टॉक्स खरीद लो तो यहाँ अच्छा पैसा बन जाएगा। तो एक्चुअल में क्या ऐसा करना सही रहेगा? तो एक एक करके इन डाउट्स को क्लियर कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट आर्गुमेंट से। यहाँ पर काफी सारे इन्वेस्टर्स का ये मानना है कि बैटरी मैन्युफैक्चरर्स के स्टॉक्स खरीद लो एंड यहाँ अच्छा पैसा बन जाएगा। तो उसके लिए मैंने अमारा राजा की प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट खोल ली है। तो अगर हम financial year 22 and financial year 23 के बीच में रेवेन्यू का डिफरेंस देखें तो यहाँ सिर्फ 20 परसेंट के अराउंड ही ग्रोथ हुई है, लेकिन ओवरऑल ईवी इंडस्ट्री में तो 150 परसेंट से भी ज़्यादा की ग्रोथ हुई है। तो दूसरा हम एक्साइड इंडस्ट्रीज का भी केस देख लेते हैं। तो यहाँ भी रेवेन्यू में जो ग्रोथ है वो 20 परसेंट के अराउंड ही रही है। जब ईवी इंडस्ट्री में इतनी हाई ग्रोथ हुई है, that is more than 150 percent, तो इनकी रेवेन्यू पर उसका कोई भी इंपैक्ट देखने को क्यों नहीं मिला है? तो एग्जाम्पल के लिए हम टाटा नेक्सॉन ईवी का केस ले लेते हैं, जिसका प्राइस 15 से 20 लाख है, लेकिन इसकी अगर हम बैटरी रिप्लेसमेंट कॉस्ट देखें तो ये 5 लाख से 5.5 लाख के बीच में आती है, जो कि टोटल व्हीकल की कॉस्ट का 30 से 35 परसेंट है। ऐसा नहीं हो सकता है कि कोई कार मैन्युफैक्चरर अपनी रेवेन्यू का 30 से 35 परसेंट किसी थर्ड पार्टी को दे दे, जबकि जब भी कोई कार बिकती है तो वो उस कार मैन्युफैक्चरर की ब्रांड वैल्यू के कारण बिकती है, ना कि कस्टमर उस टाइम उस पॉइंट को कंसीडर करते हैं कि बैटरी किसने बनाई है। इसलिए ईवी मैन्युफैक्चरर अपने लिए बैटरीज या तो खुद बनाएंगे अपनी किसी सब्सिडरी के थ्रू, अगर थर्ड पार्टी का उसमें कोई हाथ होगा भी वो सिर्फ जॉइंट वेंचर के थ्रू ही होगा। तो यहाँ अगर हम नेक्सॉन ईवी का केस देखें तो इसके लिए जो बैटरी बनाती है वो है Tata auto component systems limited, जो कि जॉइंट वेंचर है with China's Guoxuan hitech. I hope कि आपको फर्स्ट आर्गुमेंट का रिप्लाई मिल गया होगा। अब आ जाते हैं दूसरे आर्गुमेंट के ऊपर कि ईवी इंडस्ट्री की ग्रोथ का बेनिफिट लेने के लिए हम लेगेसी व्हीकल मैन्युफैक्चरर जैसे कि Tata Motors, Mahindra and Mahindra, TVS, Hero and Eicher में इन्वेस्ट कर दें एंड यहाँ भी अच्छा पैसा बन जाएगा। उसके लिए हम कुछ डाटा देख लेते हैं। तो यहाँ अगर हम टाटा मोटर्स की रेवेन्यू देखें तो financial year 22 and financial year 23 के बीच में सिर्फ 20% की बढ़ोतरी हुई है। ऑटोमोटिव इंडस्ट्री के हिसाब से तो ये अच्छी ग्रोथ है, लेकिन ईवी इंडस्ट्री वाली ग्रोथ इसे नहीं बोला जा सकता। वहीं अगर हम आयशर मोटर्स का केस देखें तो यहाँ हमें 40% की ग्रोथ देखने को मिली है। ये ग्रोथ अच्छी है, लेकिन ये company already high growth company है एंड यहाँ भी जो ग्रोथ हुई है ईवी इंडस्ट्री वाली ग्रोथ नहीं हुई है। थर्ड, अगर हम महिंद्रा एंड महिंद्रा का केस देखें तो यहाँ भी 30% के अराउंड ग्रोथ हुई है, लेकिन ईवी इंडस्ट्री वाली ग्रोथ इसे भी नहीं बोला जा सकता। सिमिलर ट्रेंड हमें हीरो मोटोकॉर्प एंड टीवीएस में देखने को मिलेगा। तो ये आगे एक तरफ लिगेसी कंपनीज, तो दूसरी ओर अब हम उन कंपनीज को देख लेते हैं जिनकी ऑलमोस्ट सारी की सारी रेवेन्यू ईवी इंडस्ट्री से आती है। तो यहाँ अगर आप ओला इलेक्ट्रिक का केस देखें तो इसमें 100% की ग्रोथ हुई है रेवेन्यू में as compare to previous year. वही olectra greentech जिसकी ईवी इंडस्ट्री से 80% की रेवेन्यू आती है, जहां भी 80% से ज़्यादा की ग्रोथ हुई है रेवेन्यू में एंड सिमिलर ट्रेंड हमें नेट प्रॉफिट्स में भी देखने को मिला है। फ्रेंड्स, अगर हम ऑटो सेक्टर में इन्वेस्टमेंट की बात करें तब ये लिगेसी कंपनीज अच्छी हैं, जैसे कि Tata Motors, Eicher Motors. In fact Eicher Motors तो मेरी खुद की भी फेवरेट कंपनी है। लेकिन जब ईवी इंडस्ट्री की ग्रोथ की बात आती है तो लिगेसी मैन्युफैक्चरर जैसे कि Tata Motors, Eicher Motors EV industry की ग्रोथ को मैच नहीं कर सकते। उसका रीज़न ये है कि ऐसा नहीं हो सकता है कि ये अपने लिगेसी इंफ्रास्ट्रक्चर को बंद कर दें एंड सिर्फ ईवी पर फोकस करें, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स टोटल व्हीकल्स की सेल में सिर्फ 5.6% का कंट्रीब्यूशन कर रहा है। इसलिए इनको अपने ईवी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ लिगेसी इंफ्रास्ट्रक्चर को भी कंटिन्यू रखना पड़ेगा। दूसरा रीजन ये है कि इन लिगेसी मैन्युफैक्चरर के जितने ईवी यूनिट्स सेल होंगे ऑलमोस्ट उसी रेशियो में उनके लिगेसी यूनिट्स की सेल्स कम हो जाएंगी, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल के कारण ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में कोई नई डिमांड इमर्ज नहीं हुई है। इसलिए एक बहुत ही फेमस कोटेशन है, with the change in trend in a sector new players comes and dominates. तो ऐसे में ईवी इंडस्ट्री की ग्रोथ की बड़ी बेनिफिशरीज किस तरह की कंपनीज रहने वाली हैं? फर्स्ट तो वो कंपनीज जिनकी ऑलमोस्ट सारी की सारी रेवेन्यू ईवी इंडस्ट्री से आती है, हार्डली मैटर्स की वो ईवी मैन्युफैक्चरर हैं या ईवी कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर हैं या सॉफ्टवेयर सर्विस प्रोवाइडर हैं, क्योंकि इनको अपने ईवी इंफ्रास्ट्रक्चर पर ही फोकस करना है, ना कि लिगेसी इंफ्रास्ट्रक्चर को। सेकंड, वो कंपनीज भी ईवी इंडस्ट्री की ग्रोथ की बिगेस्ट बेनिफिशरी बन सकती हैं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के मार्केट के शेयर को क्विकली गेन कर रही हो या दूसरी कंपनी से मार्केट शेयर को गेन कर रही हो, मींस उनकी ऑर्डर बुक में ईवी का कंट्रीब्यूशन बढ़ रहा होना चाहिए। फ्रेंड्स, वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, I request के वीडियो को पॉज करके लाइक कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, I request आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। फ्रेंड्स, मैंने जो भी व्यू पॉइंट रखा है आप इससे 100% डिसएग्री भी कर सकते हैं, क्योंकि इस इंडस्ट्री से अगर प्रॉफिट होगा वो आपका होगा एंड अगर लॉस होगा वो भी आप ही का होगा। तो कंपनीज की लिस्ट पर आने से पहले मैं Sushil Deval capital and gains में आपका स्वागत करता हूं। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, इसलिए इन्वेस्ट करने से पहले खुद का एनालिसिस जरूर करें एंड किसी सिंगल कंपनी में अपना सारा इन्वेस्टमेंट कभी ना करें। आज डिस्कस की जाने वाली ऑलमोस्ट 100% कंपनीज हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं अपने अलग अलग वीडियोस में। तो अब आ जाते हैं आज की कंपनीज के ऊपर। तो फर्स्ट कंपनी जिसको हमने शॉर्टलिस्ट किया है, जब से ईवी इंडस्ट्री में ग्रोथ आई है तब से हर साल अपनी रेवेन्यू को डबल कर रही है एंड नेट प्रॉफिट्स में भी काफी अच्छा ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का नाम olectra greentech है। एज अ डिस्क्लेमर, मेरी खुद की भी इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है। चैनल के इस्टेब्लिश होते ही हमने इस कंपनी को कवर किया था एंड तब से इस कंपनी ने 135% के रिटर्न्स बनाकर दे दिए हैं। जब स्टॉक प्राइस ने अपना हाई लगाया था तब रिटर्न्स 167% के भी थे।
तो बाई olectra greentech, क्योंकि कंपनी अपनी रेवेन्यू का 82% इलेक्ट्रिक बसेस से जनरेट करती है एंड ये शेयर फ्यूचर में और भी बढ़ने वाला है। कंपनी का चाइना की कंपनी BYD जो कि वर्ल्ड वाइड लीडर है ईवी इंडस्ट्री में, उसके साथ कोलैबोरेशन है। कंपनी की present manufacturing capacity 1500 buses per year की है। हैदराबाद में कंपनी एक ग्रीनफील्ड कैपेक्स कर रही है। ग्रीनफील्ड कैपेक्स का मतलब है कि एक ब्रांड न्यू फैसिलिटी को सेटअप करना, जिसकी एनुअल प्रोडक्शन कैपेसिटी 5000 बसेस की होगी एंड इस प्लांट को इस तरीके से डेवलप किया जाएगा ताकि रिक्वायरमेंट पड़ने पर इस कैपेसिटी को इन्हेंस करके 10,000 बसेस भी की जा सके। ऑर्डर बुक की बात करें तो कंपनी के पास 8,209 करोड़ के ऑर्डर्स इन हैंड हैं, जो कि कंपनी की फाइनेंशियल ईयर 23 की रेवेन्यू के 8 टाइम्स हैं। कंपनी इंडिया में फर्स्ट है जिसने इलेक्ट्रिक टिपर को लॉन्च किया है एंड इलेक्ट्रिक टिपर के लिए कंपनी को ऑर्डर्स मिलना भी स्टार्ट हो गए हैं Q4 financial year 23 से। फर्दर कार्बन फ्री अल्टरनेटिव्स को ध्यान में रखते हुए कंपनी ने रिलायंस के साथ पार्टनरशिप करके फर्स्ट हाइड्रोजन बस को भी लॉन्च किया है। तो ये बिजनेस कंपनी अगर फर्दर स्केल करती है तो यहाँ से भी एक अच्छी ग्रोथ आ सकती है। प्राइस टू अर्निंग कंपनी का थोड़ा हायर है 129, लेकिन इतनी हाई ग्रोथ कंपनी होने के कारण प्राइस टू अर्निंग इसको थोड़ा हायर ही मिलेगा। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि कंपनी की डेट टू इक्विटी 0.15 है, नहीं तो ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में डेट टू इक्विटी काफी हायर देखने को मिलता है। स्टॉक प्राइस 1112 का हाई लगाने के बाद प्रेजेंटली 1216 के अराउंड ट्रेड कर रहा है। इस तरह के कंसोलिडेशन में आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटीज कंसीडर कर सकते हैं। मार्केट करेक्शन में अगर स्टॉक प्राइस में बड़ी करेक्शन होती है, लेट्स से 30% 40%, तब आप थोड़ी ज्यादा क्वांटिटीज भी कंसीडर कर सकते हैं। अब कुछ ईवी कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर्स को देख लेते हैं। तो फर्स्ट कंपनी जिसको हमने शॉर्टलिस्ट किया है वह sona comstar. As a disclaimer मेरी इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है, लेकिन बाई sona comstar, क्योंकि कंपनी के अगर आप पीयर कंपैरिजन में जाएंगे तो ये इकलौती ऐसी कंपनी है जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन बनाती है। बाकी कोई भी कंपनी आपको 14% से ऊपर के प्रॉफिट मार्जिन बनाती हुई नहीं दिखेगी। एंड ये जो ट्रेंड है ये लंबे समय से इसी तरह से चल रहा है। फ्रेंड्स, फाइनेंशियल ईयर 19 में इलेक्ट्रिक व्हीकल से कंपनी की रेवेन्यू में सिर्फ 1.3% इलेक्ट्रिक व्हीकल से आता था एंड आज वो बढ़कर 27% हो गया है, जो कि 21 टाइम्स की ग्रोथ है। अगर नंबर्स की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 19 में 17.4 करोड़ इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट से आया था एंड वो बढ़कर अभी 782 करोड़ हो सकता है एंड ये 45 टाइम्स की ग्रोथ है। ऑर्डर बुक की बात करें तो कंपनी के पास 22,100 करोड़ की ऑर्डर बुक है, जो कि फाइनेंशियल ईयर 23 के रेवेन्यू का 8.3 टाइम्स है। ऑर्डर बुक में 78% कंट्रीब्यूशन इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट का है, जो कि टोटल बनता है 17,100 करोड़। फ्रेंड्स, क्वार्टर वन में कंपनी के ईवी प्रोग्राम 46 हुआ करते थे, जो कि क्वार्टर टू में बढ़कर 48 हो चुके हैं। कंपनी के पास पूरे वर्ल्ड से कस्टमर है। यहाँ आप देख सकते हैं नॉर्थ अमेरिका से 15 कस्टमर है, यूरोप से कंपनी के पास 7 कस्टमर्स हैं एंड एशिया से कंपनी के पास 4 कस्टमर्स हैं। कंपनी ने नोवेलिक नाम की कंपनी का एक्विजिशन किया है, जो कि सर्बिया बेस्ड है। इस कंपनी के एक्विजिशन से sona comstar अपने क्लाइंट्स को वो सर्विसेज प्रोवाइड कर पाएगी जो जनरली kpit and Tata Elxsi provide करती हैं। नोवेलिक किस तरह के सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती हैं वो स्क्रीन पॉज करके आप यहाँ स्टडी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो चार नए प्रोडक्ट्स कंपनी की लिस्ट में ऐड हुए हैं ये नोवेलिक के एक्विजिशन के बाद ही ऐड हुए हैं, जिनको आप वीडियो को पॉज करके स्टडी कर सकते हैं। कंपनी के सारे फाइनेंशियल मैट्रिक्स अच्छे हैं। प्राइस टू अर्निंग थोड़ा हायर साइड पे है, लेकिन हाई ग्रोथ कंपनी होने के कारण इसको प्राइस टू अर्निंग थोड़ा हायर ही मिलेगा। उसके बाद बैलेंस शीट एक्सीलेंट है, कैश फ्लो भी अच्छे हैं कंपनी के एंड शेयर होल्डिंग में 9.3 परसेंट कंपनी ही पब्लिक के पास है। तो इस तरह की करेक्शन में आप इस कंपनी को कंसिडर कर सकते हैं। मार्केट वीकनेस में अगर कोई बड़ा फॉल होता है तो उस टाइम कुछ ज़्यादा क्वांटिटीज भी एक्यूमुलेट कर सकते हैं। कंपनी के चार्ट में भी रोडिंग पैटर्न बन रहे हैं जो कि कंपनी की स्ट्रेंथ को दिखाता है। उसके बाद company complex reverse head and shoulder pattern भी बना रही है जो कि एक काफी सॉलिड पैटर्न माना जाता है। तो इसलिए इस कंपनी को आप स्टडी करके कंसीडर कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है जो automotive headlamps, tail lamps, specially LED based headlamps and tail lamps बनाती है। एंड इसके साथ company rear view mirrors and plastic moulded parts भी बनाती है। कंपनी का नाम फीएम इंडस्ट्रीज है। Company electric two wheeler space में डोमिनेंट प्लेयर है एंड प्रेजेंटली 35% रेवेन्यू कंपनी की ईवी स्पेस से आती है। यहाँ कंपनी के पास ओला, ओकिनावा, एम्पेयर, हीरो जैसे क्लाइंट्स हैं। मैनेजमेंट ईवी स्पेस से आने वाली रेवेन्यू को 50% तक ले जाने पर फोकस कर रहा है। कंपनी को इलेक्ट्रिक टू व्हीलर से इसलिए बड़े ऑर्डर्स मिल रहे हैं क्योंकि कंपनी की expertise LED based headlamps and tail lamps बनाने में है एंड ऑलमोस्ट सारे electric two wheelers LED based headlamps का यूज करते हैं। कंपनी के कंप्लीट कस्टमर्स की लिस्ट आपकी स्क्रीन पर है, स्क्रीन को पॉज करके आप स्टडी कर सकते हैं। इंडिया के साथ साथ company Hong Kong, Japan and Italy में भी अपने प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट करती है। इसके साथ company Honda, Harley and Kubota के ग्लोबल मॉडल्स के लिए भी लाइटिंग सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है। कंपनी गोगोरो के साथ मिलकर motor control unit and hub motor assembly develop कर रही है। गोगोरो लीडर है in battery swapping system and ये दोनों प्रोडक्ट्स जल्दी ही लॉन्च होने वाले हैं। पहले ये दोनों प्रोडक्ट्स कंपनी गोगोरो को ही सप्लाई करेगी क्योंकि गोगोरो को company already headlamps, tail lamps, rear view mirrors and plastic parts supply करती है। गोगोरो की सप्लाई के बाद ये प्रोडक्ट्स बाकी कस्टमर्स को भी दिए जाएंगे। MCU and hub motor assembly किसी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल का नर्व सिस्टम माना जाता है, तो इसलिए पीएम इंडस्ट्री को यहाँ से एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। कंपनी के सारे फाइनेंशियल मैट्रिक्स अच्छे हैं, कंपनी डेट फ्री है, इसके साथ कंपनी की वैल्यूएशन भी रीजनेबल है। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में कंपनी की रेवेन्यू काफी स्टडी पेस पर बढ़ रही है, उसके साथ कंपनी के नेट प्रॉफिट्स भी काफी स्टडी पेस पर बढ़ रहे हैं। वही अगर हम बैलेंस शीट देखें तो कंपनी की बैलेंस शीट भी इंटैक्ट है। रिजर्व्स कंपनी के पास 787 करोड़ के हैं। इसके साथ कंपनी के पास 196 करोड़ के कैश इक्विवेलेंट्स भी है। कंपनी कैश रिच है क्योंकि कंपनी ऑपरेशन से लगातार पॉजिटिव कैश जनरेट कर रही है। कंपनी स्टॉक प्राइस ने 2120 का हाई लगाने के बाद प्रेजेंटली 2000 के अराउंड ट्रेड कर रहा है। तो इस कंसोलिडेशन के जो लोअर लेवल्स हैं यहाँ पर अगर मिलता है तो काफी अच्छा रहेगा। तो इस कंसोलिडेशन में अगर आप चाहें कुछ क्वांटिटीज कंसीडर कर सकते हैं। फोर्थ कंपनी एक माइक्रो कैप कंपनी है जो इंडिया की लार्जेस्ट एमसीयू मैन्युफैक्चरर है। एमसीयू बेसिकली बैटरी पैक्स के बीच इंटरफेस का काम करता है जिससे इलेक्ट्रिक व्हीकल की एक्सेलरेशन कंट्रोल होती है। कंपनी का नाम स्टर्लिंग टूल्स लिमिटेड है। प्रेजेंटली कंपनी की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी 3,75,000 एमसीयूज बनाने की है एंड कंपनी इसे एक्सपेंड कर रही है एंड ये हो जाएगी 6 लाख एमसीयूज पर एनम। एमसीयू डेवलपमेंट के लिए कंपनी ने स्टर्लिंग जी टेक ई मोबिलिटी नाम की सब्सिडरी सेटअप की हुई है in collaboration with Chinese partner Jiangsu G Tech electric mobility. MCU के लिए कंपनी के पास प्रेजेंटली 16 कॉन्ट्रैक्ट्स हैं एंड ये कॉन्ट्रैक्ट्स किन कस्टमर से है मैनेजमेंट ने उनका नाम नहीं बताया है। कंपनी अभी अपनी रेवेन्यू का 30% ही ईवी इंडस्ट्री से जनरेट करती है, लेकिन एमसीयू के बिजनेस में ग्रोथ के साथ ही ईवी इंडस्ट्री से आने वाला रेवेन्यू शेयर और भी बढ़ सकता है। कंपनी काफी छोटी है, कंपनी के सारे फाइनेंशियल मैट्रिक्स अच्छे हैं।
डेट टू इक्विटी 0.32 है। उसके बाद कंपनी का प्राइस टू अर्निंग 26 का है, जो कि ठीक ठाक है। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में देखें तो जब से ईवी इंडस्ट्री में ग्रोथ आई है तो कंपनी की रेवेन्यू में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है एंड इसी के साथ कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में भी ठीक ठाक ग्रोथ देखने को मिल रही है। कंपनी की बैलेंस शीट भी अच्छी है क्योंकि कंपनी के पास जो बोरिंग्स है वो 136 करोड़ की है। इसके साथ कंपनी के पास रिजर्व्स 412 करोड़ के हैं एंड कंपनी के पास 77 करोड़ के कैश इक्विवेलेंट्स भी है। कैश फ्लो भी अच्छा है कंपनी का क्योंकि कंपनी लगातार ऑपरेशन से पॉजिटिव कैश भी जनरेट कर रही है। कंपनी के स्टॉक प्राइस ने 450 का हाई लगाने के बाद प्रेजेंटली 350 के अराउंड ट्रेड कर रहा है। तो इस तरह के कंसोलिडेशन में इस तरह की कंपनीज को कंसीडर किया जा सकता है, लेकिन हमारी इन्वेस्टमेंट अमाउंट काफी छोटी रहनी चाहिए क्योंकि कंपनी का साइज काफी छोटा है। फ्रेंड्स, अभी तक हमने EV manufacturer and EV components बनाने वाली कंपनीज को स्टडी किया है, लेकिन जो लिथियम आयन बैटरीज होती है उसमें इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव का भी बड़ा रोल होता है, तो इसलिए आप एक केमिकल कंपनी को भी स्टडी कर सकते हैं। Presently Gujarat fluorochemicals, Neogen chemical and Ami Organics इस स्पेस में काम कर रही हैं। जैसा कि हमने कई सारे वीडियोस में डिस्कस किया है कि आप Ami Organics को कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि Ami Organics वर्ल्ड की इकलौती ऐसी कंपनी है आउटसाइड चाइना जिसने इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव को इन हाउस डेवलप किया है एंड इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव का जो यूज है वो एनर्जी स्टोरेज डिवाइसेस में होता है। इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव के सैंपल को प्रेजेंटली कंपनी के सिक्स कस्टमर्स ने ऑलरेडी अप्रूव कर दिया है। इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव को प्रेजेंटली सेवन टू एट प्लेयर्स बनाते हैं, ये सारे के सारे चाइना से है। तो यहाँ Ami Organics को चाइना प्लस वन पॉलिसी का एक बड़ा बेनिफिट मिल सकता है क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट एडिटिव के केस में वर्ल्ड की किसी भी कंपनी के पास चाइना का कोई अल्टरनेट अवेलेबल ही नहीं है। तो यहाँ एक की रिस्क ये रहेगा कि कंपनी के प्रोडक्ट की अगर मार्केट में अच्छी एक्सेप्टेंस नहीं होती है तो यहाँ हमारे ग्रोथ एस्टिमेट्स गलत साबित हो सकते हैं। इसी इंडस्ट्री में कंपनी ने दो और नए प्रोडक्ट्स बनाए हैं, जिसमें से एक का यूज लिथियम आयन बैटरीज की इलेक्ट्रो कैपेसिटी बनाने में होता है एंड सेकंड का यूज सॉलिड बैटरीज में होता है। फ्रेंड्स, इस कंपनी को हमने काफी ब्रीफ में कवर किया हुआ है, ज्यादा जानकारी के लिए आप लिंक में दिए हुए वीडियो को देख सकते हैं। तो ईवी इंडस्ट्री की ग्रोथ के लिए केमिकल साइड से आप Ami Organics को स्टडी कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में सॉफ्टवेयर सिस्टम भी काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले करते हैं, तो इसलिए फिफ्थ कंपनी हमने सॉफ्टवेयर सोल्यूशन प्रोवाइडर सेलेक्ट की है। कंपनी जो सोल्यूशंस प्रोवाइड करती है वो autonomous driving, electric and conventional power train, connected vehicles, integrated diagnostics and after sales transformation services and digital connected solutions provide करती है। कंपनी हम सबकी फेवरेट है एंड कंपनी का नाम है kpit। कंपनी के सारे ही फाइनेंशियल मैट्रिक्स अच्छे हैं एक्सेप्ट की कंपनी की वैल्यूएशन जो कि काफी हायर लेवल्स पर है, दैट इज 82.4। कंपनी की सेल्स में जबरदस्त ग्रोथ हो रही है, कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में जबरदस्त ग्रोथ हो रही है, कंपनी की बैलेंस शीट जबरदस्त है, जहां कंपनी के पास बोरोइंग सिर्फ 376 करोड़ की है, लेकिन कंपनी के पास रिजर्व्स 1586 करोड़ के हैं। उसके बाद कंपनी के जो कैश इक्विवेलेंट्स हैं वो भी 575 करोड़ के हैं। कंपनी ऑपरेशन से लगातार अच्छे कैश जनरेट कर रही है, मींस कंपनी कैश रिच है। कंपनी के स्टॉक प्राइस में एक बड़ा रनअप भी हुआ है, वैल्यूएशन भी हायर है। तो इसलिए इस तरह की कंपनीज में आप क्या कर सकते हैं कि जब भी आपको थोड़ी सी डिप मिले तो आप कुछ क्वांटिटीज को कंसीडर कर सकते हैं। बल्क बाइंग रिकमेंडेड नहीं है। हाँ, अगर कभी मार्केट करेक्शन में स्टॉक प्राइस एक बड़ी करेक्शन लेता है, लेट्स से थर्टी परसेंट, थर्टी फाइव परसेंट, तो उस केस में आप थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटीज भी कंसीडर कर सकते हैं।
आप इसकी जगह टाटा एलेक्सी को भी कंसीडर कर सकते हैं। तो ये थी आज की छह कंपनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री से। फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो को आपने यहाँ तक देख लिया है, आई रिक्वेस्ट आप वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आई रिक्वेस्ट आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें एंड इसके साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Take care.